नमस्कार। राज्य भर के लगभग 5000 प्राइमरी स्कूल के जो शिक्षक हैं वो इस मांग को लेकर शिक्षा मंत्री के आवास पर पहुंचे हैं कि उनकी जो नियुक्ति दूसरे जिलों में हो गई है वह नियुक्ति उनके अपने जिलों में की जाए। दरअसल यह नियुक्ति नियमावली में गड़बड़ी की वजह से हुई है। आ, ये इस उम्मीद में नियुक्ति अपनी ले रहे थे कि इनको अपने ही ज़िले में नौकरी करने मिलेगी, लेकिन अब दूसरे जिलों में नौकरी करनी पड़ रही है। कई दिनों से ये मांग कर रहे हैं, महिलाएं हैं, अपने बच्चों के साथ किसी अन्य ज़िले में जाना पड़ रहा है। इन तमाम समस्याओं को लेकर मंत्री जगरनाथ महतो के पास ये पहुंचे थे। क्या बातचीत हुई, क्या मांग है, सब कुछ पर आइए हम समझते हैं। क्या नाम है आप सर?
मेरा नाम दिलीप कुमार राय हुआ और ये जो गृह जिला स्थानांतरण शिक्षक संघ हम लोग का है एकीकृत, और उसका हम प्रदेश प्रभारी हैं।
ठीक है दिलीप जी, बस हम समझना चाह रहे हैं, आप लोग की संख्या पाँच हज़ार है और आप लोग ये मांग कर रहे हैं कि गृह जिले में हम लोग का स्थानांतरित किया जाए। ये कैसे हुआ कि आप लोग दूसरे जिले में पहुंच गए?
जी, मैं बताना चाहूँगा आपको, आपकी जानकारी के लिए, कि जब ये निकली थी विज्ञप्ति बहाली की, उसमें जो क्षेत्रीय भाषा था उसके हिसाब से जिला का ऑप्शन दिया गया था। खोरठा वाले को तेरह जिला, दूसरे भाषा का है ना दस जिला, इस तरह से था। और उसमें था कि सब जिला में अप्लाई कीजिए। और उसमें हमारी जो सचिव थे आराधना पटनायक मैम थी, और उसमें था कि जो पूरे प्रदेश में एक डेट में काउंसलिंग होगा, तो स्वाभाविक है कि ranchi वाले ranchi में काउंसलिंग करेंगे, देवघर देवघर में करेंगे। लेकिन हुआ उल्टा, हुआ कौन चीज़, सब जिले में अलग अलग काउंसलिंग हुई, तो जिनका मार्क्स अधिक था वो अधिक दूर चले गए। मैं अपने बारे में बताऊँ, हमारी काउंसलिंग सबसे पहले पाकुड़ में हुई और सेकेंड दिन हमारा दुमका से फ़ोन आया कि दिलीप जी आपका यहाँ नाम निकला हुआ है। उसके दो दिन बाद देवघर में भी आया। अगर मैं सिस्टम में ही अगर पाकुड़ नहीं जाता तो मुझे देवघर में भी मेरा हो जाता।
आप लोग कहना कि ये गड़बड़ी जो हुई सिस्टम की वजह से हुई, आपकी गलती नहीं है।
जी जी बिल्कुल, हमारी गलती नहीं है। और हम लोग तो ये कह रहे हैं सर, माननीय जो हमारी सचिव मैडम थी, आज से दो साल पहले ही आवेदन ली थी वो गृह जिला करने के लिए। और ये मुद्दा उतना उतना बड़ा नहीं है सर जितना बड़ा इसको दिखाया जा रहा है और प्रस्तुत किया जा रहा है। अभी जैसे हमारे माननीय मंत्री महोदय बहुत कुछ बात बोले, वो बोले कि मान लो कोई जिला में शिक्षक कम जा रहा है, अधिक जा रहा है, तो कैसे मामला होगा। हमारा जो नियमावली था 94 में सर, उसमें था कि पाँच साल सेवा करने के बाद पुरुष शिक्षक अंतर जिला का लाभ ले सकते हैं, महिला शिक्षिका जा सकती है कभी भी अपने जिला में। तो हम लोग का सबों का पाँच साल सेवा पूरा हो गया। अभी जो उन्नीस में नियमावली सर बनी, उसमें क्या हुआ, उस प्रोविज़न को हटा दिया गया। अरे मैं कहता हूँ कि सर अगर हम अपने ज़िले में काम करेंगे तो गवर्नमेंट को एक रुपया अतिरिक्त खर्च नहीं होगा। दूसरी बात है उसका जो समाधान है सर, म्यूचुअल अगर आप करते हैं पारस्परिक, जैसे मान लीजिए हम पाकुड़ जिले में हैं, कोई देवघर जिले में, अगर किसी का म्यूचुअल मिलता है, इससे समाधान सबका होगा नहीं। जी।
जगन्नाथ महतो से आप लोग मिले, अपनी ये बात रखें कि हम लोगों को आप अपने ज़िले में भेज दीजिए।
जी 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 जी
मंत्री जी ने कहा कि जो आ, रे, ये रेशियो जो गड़बड़ होगा वो मैनेज कैसे हुआ, इसका जवाब क्या है आप लोग के पास?
जी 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 जी।
सर इसका जवाब है कि अभी बहुत ऐसे शिक्षक हैं, जैसे कि मैं सिमडेगा जिला में पोस्टेड हूँ, मेरा गृह जिला ranchi है और सिमडेगा जिला के शिक्षक ranchi जिला में पोस्टेड है। ऐसे लगभग पूरे राज्य में मैं मुख्य प्रतिनिधि प्रेम प्यारेलाल पूरे राज्य स्तर का जितने भी इंटर डिस्ट्रिक्ट ट्रांसफ़र का सूची मैं बनाया हूँ और उसमें मैंने रेशियो बैठाया, उसमें पाँच हज़ार में लगभग तीन हज़ार शिक्षक को ट्रांसफ़र में कोई समस्या नहीं है, सेवेंटी परसेंट का एडजस्टमेंट सिर्फ हो जाएगा पारस्परिक रूप से। और सरकार को नियुक्ति जो प्रक्रिया है उसमें सिर्फ दो हज़ार सीट में रिक्ति पर उनको ट्रांसफ़र करना होगा और उसमें कोई वित्तीय हानि नहीं है। दूसरी चीज़ की प्राथमिक शिक्षक की नियुक्ति प्रत्येक चार साल में होती है, जो कि छः साल सात साल हो गई jharkhand का अलग हुए नियुक्ति हुए, और अभी तक jharkhand में छः साल में प्राथमिक शिक्षक की नियुक्ति प्रक्रिया दोबारा अभी नहीं हुई है। बहुत सारे रिक्त पद बचे हुए हैं, एडजस्टमेंट करने के बाद उसमें सरकार फिर से करेंगे तो उसमें कोई समस्या नहीं होगा। और ये सब हम लोग का सहानुभूति सहानुभूतिपूर्वक विचार हमारे माननीय मंत्री महोदय से हम लोग को आश्वासन मिला।
इधर आइए ना। कुछ महिलाएं भी हैं, इनके साथ क्या समस्याएं आ रही है जानने का हम प्रयास करते हैं। आपका नाम क्या हुआ मैम?
मेरा नाम लॉली कुमारी है, मेरा होम डिस्ट्रिक्ट धनबाद हुआ और मेरी पोस्टिंग चतरा डिस्ट्रिक्ट में है।
ठीक है, आप धनबाद की हैं, चतरा में आप फिलहाल कितने साल से कार्यरत हैं?
पाँच साल हो चुका सर, ये सिक्स्थ ईयर चल रहा है।
पाँच साल, Six year. क्या दिक्कतें आ रही हैं और क्या आप चाह रही हैं?
सर दिक्कतें तो इतनी आ रही है कि हम काउंट नहीं कर सकते हैं। जैसा कि दिलीप सर ने बताया कि ट्रांसपेरेंसी नहीं थी, कितना काउंसलिंग लिया जाएगा विभाग से। मेरा थर्ड काउंसलिंग में चतरा में हो गया, फोर्थ में गिरिडीह से कॉल आया और फिफ्थ में धनबाद से कॉल आया। बट हमारा सारा सर्टिफिकेट वहाँ पे सीज़ कर लिया गया था, हमारे पास कोई प्रमाण पत्र नहीं था जो हम दूसरे डिस्ट्रिक्ट में अपना काउंसलिंग करवा सकते थे। और अब इस पाँच साल के दौरान अपने फैमिली और बच्चों को दूर रख के दूसरे जगह जॉब करना, ना मेंटली पीस है ना फिजिकली फिट हैं हम लोग। तो जब हम दोनों रूप से फिट नहीं रहेंगे तो स्कूल के बच्चों को क्वालिटी एजुकेशन नहीं दे पाएंगे।
अभी आप कहाँ हैं, किस ज़िले में रहती हैं?
अभी तो सर चतरा डिस्ट्रिक्ट में पोस्टिंग है।
चतरा में रहती हैं, अपने बच्चों के साथ रहती हैं?
सर मेरे दो बच्चे हैं। जैसा कि मंत्री जी ने कहा कि आप अपने बच्चों को सरकारी स्कूल में पढ़ाते क्यों नहीं हैं, तो मेरा जो बड़ा बेटा है सर वो तो पहले से प्राइवेट में पढ़ रहा था मेरे जॉब लगने से पहले से, तो उसको ले जाना पॉसिबल नहीं था। और जिस ब्लॉक में मेरी पोस्टिंग हुई है वहाँ की हालत बहुत ख़राब है कि मैं बच्चों को रख सकती हूँ। जब मेरी पोस्टिंग हुई मैं अपने बच्चों को लेकर वहाँ रह रही थी, लेकिन हर दस दिन में मेरे बच्चे की तबीयत ख़राब होती थी, वहाँ का उसको पानी सूट नहीं किया। लास्ट में मुझे अपने बच-, छोटे बच्चे को धनबाद में अपने सास ससुर के पास छोड़ना पड़ा। फैमिली का सपोर्ट है सर, इसलिए बाहर जाके ड्यूटी कर पा रही हूँ।
आप आप चतरा में पढ़ाती हैं, बच्चे आपके धनबाद में रहते हैं, आपके बगैर रहते
मेरे बगैर रहते हैं। तो ये एक माँ का दिल ही समझ सकता है कि अपने बच्चे को छोड़ के सिर्फ अपने आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के लिए और jharkhand के बच्चों को क्वालिटी एजुकेशन देने के लिए हम बाहर कहीं जॉब कर रहे हैं, तो इस चीज़ पे हमारे विभाग को ज़रूर विचार करना चाहिए। और जैसा कि सर प्रेम सर ने कहा कि म्यूचुअल एडजस्टमेंट होना चाहिए, सर इसमें मैं कहना चाहूँगी कि चतरा डिस्ट्रिक्ट के टीचर जो धनबाद में आ चुके हैं, पाँच साल से वो जॉब कर रहे हैं, वो म्यूचुअल में सर नहीं जाएंगे सर,
हैं, उनको वापस चतरा भेज दिया जाए।
नहीं जाना चाहिए।
वो अपने फैमिली को यहाँ सेटल कर चुके हैं सर, वो कभी भी वापस चतरा नहीं जाएंगे। जो फैसिलिटी धनबाद में है
जिनको जो पुराने जो जो थोड़े पिछड़े ज़िले हैं वहाँ से जो लोग अच्छे ज़िलों में आए, जो ranchi पहुँचे, नहीं जाना चाहें।
वो नहीं जाएंगे। तो इसमें सर म्यूचुअल में हम रह जाएंगे। और तीसरा पॉइंट मेरा है सर, हमारे नए नियमावली में ये रखा गया है कि पति पत्नी का आधार, जो शिक्षक हैं उनका ट्रांसफ़र उनके जगह पे हो जाए, लेकिन मेरे पति दूसरे विभाग में हैं। और सर अगर हमारा ट्रांसफ़र होता है अपने पति के आधार पे, जॉब के आधार पे, तो उनका ट्रांसफ़र नहीं होगा सर, हम लोग एक ही जगह रह के।
थोड़ा दिलीप जी आइए।
अब हमको बताइए कि जो शिक्षा मंत्री जो बात बोले, आप लोग कितने संतुष्ट हैं उनसे, और वो कह रहे हैं कि हम विचार करेंगे, ये भी कह रहे हैं कि सहानुभूति के आधार पर करेंगे, और ये सहानुभूति है या फिर आप लोग लगता है कि वाकई आप लोग का अधिकार है ये चीज़?
हमारा एक तो सर अधिकार में भी है, मैं अधिकार और
नियमावली कब की? चौरानवे की है।
हाँ।
नियमावली क्या कहती है वर्ड टू वर्ड?
नियमावली कहती है कि सर जो पुरुष शिक्षक है वो पाँच साल सेवा करने के बाद अपने गृह जिले में जा सकते हैं, अंतर जिला का लाभ ले सकते हैं।
आप लोग का छः साल हो सिक्स चल, चल, चल रहा है तो पाँच साल पूरा हो गया, तो आप लोग एलिजिबल हैं।
छः साल चल रहा है। जी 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 एलिजिबल है। और हम सर ये कहना चाहते हैं, सरकार सर होती है जन कल्याण के लिए। आपको सरकार हमेशा प्रयास करती है कि हमारे जनता का भला हो। हम भी jharkhand का जनता है, और अगर हमको आप अपने ज़िले में भेज देते हैं तो घाटा गवर्नमेंट को क्या है, गवर्नमेंट ये बताए सबसे पहली बात। अगर सरकार उस तरह से पूछती है,
नहीं तो मंत्री जी के बात से आप लोग सहमत हैं, आपको लगता है कि वो होगा?
देखिए पूरी तरह मंत्री जी के पास से सहमत है। हमारे माननीय मुख्यमंत्री महोदय से मैं तीन तीन बार मिला हूँ, हो सकता है आज भी मुलाकात हो, और उन्होंने हमेशा कहा कि आप धैर्य रखें, आपकी समस्या का समाधान होगा। तो ये बहुत बड़ी बात है, एक स्टेट के मुख्यमंत्री अगर आपको कहते हैं आप धैर्य रखें, आपका समाधान होगा।
अभी आप लोग मिलने जा रहे हैं क्या?
हम मिलने हम लोग जाएंगे अभी, अगर समय मिलेगा हम लोग मिलेंगे। और हम लोग सरकार से पूरी हम लोग को उम्मीद है, आशा है कि सरकार हमारी मांग को पूरा करेगी। और ये विधानसभा में हमारे माननीय मंत्री आलमगीर साहब का जवाब भी आया सरकार की तरफ से कि आपको गृह जिला भेजने के लिए नियमावली में संशोधन किया जाएगा। उसकी कमेटी की बैठक भी उन्नीस तारीख को हुई है, सभी शिक्षक संघों का सुझाव लिया गया है, रिपोर्ट नहीं आया और उम्मीद है कि हम लोग का गृह जिला होगा।
रिपोर्ट नहीं आया है। अच्छा, क्या बोल रहे थे?
मेरा कहना है कि सर, जिस समय हम लोग नियुक्त हो रहे थे उस समय नियमावली में था कि आप एक बार अपने जिला में ट्रांसफ़र ले सकते हैं, गृह जिला या अंतर जिला जो भी ट्रांसफ़र है एक बार पूरे सेवा काल में शिक्षकों को दी जाती थी। लेकिन 2019 का जो नियमावली बना गया उसमें प्रायतः लगभग अंतर जिला ट्रांसफ़र को पूरा एकदम बैन कर दिया गया और अभी नियमावली संशोधन की जा रही है। तो हम लोग अपेक्षा करने आए हैं कि हम लोग को जो संशोधन किया जा रहा है उसमें लचीलापूर्ण किया जाए, जिससे कि सभी को एक अवसर मिले और सभी उस स्तर पर हम लोग एक बार मनोस्थिति को ठीक करते हुए सेवा करें और गुणवत्तापूर्ण शिक्षा दे पाएँ।
ठीक है, पाँच हज़ार की संख्या है प्राइमरी शिक्षकों की, और ये सभी लोग इसी मांग को लेकर यहाँ मंत्री जगरनाथ महतो के पास पहुँचे हैं कि हमें अपने ही जिलों में नौकरी करने दी जाए। कुछ महिलाओं से बातचीत हुई, उनके बच्चे दूसरे ज़िले में रहते हैं, वो किसी अन्य ज़िले में है, समस्याएं बहुत आ रही हैं। नियमावली में साफ साफ लिखा हुआ कि पाँच साल काम करने के बाद आपकी नौकरी फिर से आपके गृह जिले में हो सकती है। इसी मांग को लेकर पाँच साल पूरा कर चुके हैं, इसी मांग को लेकर ये पहुँचे हैं। मंत्री ने कहा कि हम विचार करेंगे, क्या है क्या नहीं है वो सब कुछ देखने के बाद होगी, क्या कुछ होता है। ये लोग बहरहाल मुख्यमंत्री से मुलाकात करने के लिए जा रहे हैं अपनी मांग को रखने के लिए। क्या इन लोगों की नौकरी अपने जिलों में होती है या नहीं, वह देखते हैं क्या निर्णय होता है। एक बैठक भी हुई जिसमें नियमावली संशोधन की बात भी आ रही है, वह भी देखने वाली बात होगी।
विवेकानंद विद्या मंदिर स्कूल एक CBSE affiliated English medium coed school है। हम शिक्षा के साथ संस्कार देते हैं।
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.